और चार राज्यों के लिए वोटों की गिनती शुरू हो चुकी है। शुरुआती रुझान सामने आने लगे हैं। दो राज्यों, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में कांग्रेस, जबकि राजस्थान और मध्य प्रदेश में बीजेपी आगे चल रही है। मतदान केंद्रों पर कड़ी सुरक्षा के बीच वोटों की गिनती चल रही है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, चार राज्यों में वोटों की गिनती सुबह आठ बजे से शुरू हो गई है। बैलेट पेपर की गिनती की जा रही है और जो शुरुआती रुझान सामने आए हैं उनमें दो राज्य, जिसमें छत्तीसगढ़ और तेलंगाना है, इन दोनों ही राज्यों में कांग्रेस आगे चल रही है, जबकि राजस्थान और मध्य प्रदेश में बीजेपी आगे चल रही है। तो मतदान केंद्रों पर कड़ी सुरक्षा के बीच वोटों की गिनती शुरू हो गई है। और पटना से सहयोगी आशुतोष चंद्रा इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। आशुतोष, शुरुआती रुझान सामने आने लगे हैं। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कांटे की टक्कर, बीजेपी आगे चल रही है, लेकिन कांग्रेस भी लगातार अपनी बढ़त बनाए हुए है। तो ये शुरुआती रुझान इस वक्त सामने आए हैं।
नहीं, बिल्कुल, और बहुत ही रोचक मुकाबला हुआ है और जो परिणाम आ, आने लगे हैं वो ये स्पष्ट दिखाते हैं कि कहीं ना कहीं कांग्रेस की स्थिति जो है, जो ये बताया जा रहा था कि कांग्रेस फाइट देगी, तो जो एग्जिट पोल आए थे लगभग उसी के तर्ज पर परिणाम भी दिख रहे हैं। दो जगहों पर स्पष्ट तौर पर दिख रहा है कि कांग्रेस बहुमत की तरफ जा रही है। एक छत्तीसगढ़ में साफ तौर पर दिख रहा है कि कांग्रेस जो है वो सरकार बनाने की तरफ जा रही है। इसके अलावा तेलंगाना में भी वही तस्वीर नजर आ रही है, कांग्रेस निकल करके सामने आई है। राजस्थान की बात करें तो वहां पर काफी कांटे की टक्कर नजर आ रही है। ये बात जरूर है कि वहां पर कांग्रेस की सरकार थी, लेकिन बीजेपी से वहां पर टक्कर मिलती दिख रही है। मध्य प्रदेश में फिलहाल जो तस्वीर दिख रही है, जो रुझान शुरुआती आए हैं, उसमें बीजेपी को बढ़त मिलती दिख रही है। और जब हमने बिहार कांग्रेस अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह से बातचीत की तो उनका साफ तौर पर कहना था कि कांग्रेस को पूर्ण बहुमत मिलेगा, चूंकि अभी तो शुरुआती रुझान है और जब पूरी तस्वीर साफ होगी तो दस साढ़े दस बजे के आसपास तक तो कांग्रेस को पूर्ण बहुमत दिखाई देगा। और स्वाभाविक तौर पर जिन एजेंडों के साथ कांग्रेस चली थी, कांग्रेस के जो अध्यक्ष है उनका साफ तौर पर कहना है कि राहुल गांधी के नेतृत्व में लोगों को भरोसा है और जिस तरह से बीजेपी की सरकार की जो परेशानियां थी, जो उनके काम थे, एक्शन थे, उससे जनता काफी नाराज थी, इसके वजह से कांग्रेस को इसका फायदा मिला है। तो स्वाभाविक तौर पर जो शुरुआती तस्वीर आ रही है वो कांग्रेस के लिए कहा जा सकता है कि उत्साहजनक तस्वीर है। लेकिन हाँ, मध्य प्रदेश में पहले ये दिखाया गया था कि कांटे की टक्कर है, लेकिन फिलहाल अभी बीजेपी थोड़ा सा लीड लेती दिख रही है। राजस्थान में कांटे की टक्कर हो गई है और स्वाभाविक तौर पर कांग्रेस आला कमान को इस बात का पहले से ही आभास था और यही वजह थी कि राजस्थान से राजस्थान के लिए विशेष ऑब्जर्वर भी बनाया गया है, जिसमें से बिहार कांग्रेस के नेता, विधानमंडल दल के नेता शकील अहमद खां को भी शामिल किया गया है और शकील अहमद खां जयपुर की तरफ रवाना हो रहे हैं। तो स्वाभाविक तौर पर एक अलग तस्वीर दिख रही है और इतना तो जरूर कहा जा सकता है कि अगर इसी तरह के ट्रेंड रहेंगे तो मध्य प्रदेश और राजस्थान में वहां कांटे की टक्कर।
बिल्कुल आशुतोष, मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो फिलहाल अभी की जो ताजा जानकारी है उसके मुताबिक मध्य प्रदेश में बीजेपी अपनी बढ़त बनाए हुए है। बीजेपी आगे चल रही है मध्य प्रदेश में, यानी कि इस बार महिलाओं ने शिवराज सिंह चौहान को देखकर उनके पक्ष में महिलाओं ने इस बार मध्य प्रदेश में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है, वोट किया है।
नहीं, मध्य प्रदेश को लेकर के बीजेपी ने काफी एक्सरसाइज की थी। आपको याद होगा कि कई केंद्रीय मंत्रियों को भी मध्य प्रदेश में चुनाव लड़वाया गया और कई जगह ये भी मैसेज देने की कोशिश की गई कि नहीं, जो नेतृत्व है वो परिवर्तन हो सकता है, मध्य प्रदेश का नेतृत्व बदल सकता है, पुराने नेतृत्व की तरह आगे भी नेतृत्व शिवराज सिंह चौहान के हाथों में रहेगा ये कहा नहीं जा सकता है।
जी
आपने देखा होगा कि कैलाश विजयवर्गीय जो वरिष्ठ नेता है पार्टी के, उनका भी स्टैंड था कि पार्टी आलाकमान फैसला करेगा कि क्या चेहरा होगा, सरकार का क्या चेहरा होगा। लेकिन फिलहाल जो तस्वीर दिख रही है, क्योंकि आपने देखा होगा कि पिछली बार चूंकि कांग्रेस की सरकार थी, बाद में कुछ विधायक अलग हो गए तो उसके बाद फिर बीजेपी की सरकार बनी। लेकिन इस बार अगर जो ट्रेंड दिख रहे हैं उसके मुताबिक हो सकता है कि बीजेपी ने जो प्रयोग किया था वो प्रयोग सफल मध्य प्रदेश में होता दिखाई दे रहा है। हालांकि पूरा अभी जो रिजल्ट है वो आना बाकी है, लेकिन रुझान के की बात करें तो वहां पर स्पष्ट तस्वीर दिख रही है। लेकिन राजस्थान की तस्वीर बहुत ही इंटरेस्टिंग हो गई है। राजस्थान में एकदम कांटे की फाइट हो गई है। मैंने पहले भी बताया कि जस्ट चुनाव परिणाम से पहले विशेष ऑब्जर्वर नियुक्त किए गए हैं कांग्रेस की तरफ से, चार ऑब्जर्वर बनाए गए हैं और ये ऑब्जर्वर राजस्थान में कैंप
जी बिल्कुल। आशुतोष, आप हमारे साथ बने रहिए। इस बीच हम अपने दर्शकों को ये बयान सुनवाते हैं कि इन चार राज्यों में आज जो चुनावी रुझान सामने आ रहे हैं इसे लेकर अखिलेश सिंह ने क्या कहा है, पहले आप ये सुन लीजिए।
चुनाव परिणाम सामने आने लगे हैं। हमारे साथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं अखिलेश प्रसाद सिंह, उनसे जान लेते हैं कि जो रुझान आ रहे हैं किस तरह से देखते हैं।
देखिए, अभी तो शुरुआती रुझान है, लेकिन मैं इतना कह सकता हूँ, चार राज्यों की आज वोटों की गिनती हो रही है। चारों राज्यों में कांग्रेस सरकार बनाएगी और प्रचंड बहुमत के साथ बनाएगी।
मोदी जी की सरकार के द्वारा और जहां कहीं भी उनकी जैसे मध्य प्रदेश में सरकार थी उससे जनता उबी हुई थी, जनता क्रोध में थी, जनता व्यथित है, इसलिए सब लोगों ने राहुल जी के और खड़गे जी के नेतृत्व में कांग्रेस को आशीर्वाद दिया है।
अच्छा, क्या किन क्या मुद्दे रहे जिसको लेकर के कांग्रेस को लगता है कि नहीं जनता उनके साथ खड़ी है?
नहीं, एक तो राहुल जी के नेतृत्व के प्रति लोगों का रुझान बढ़ा है, लोगों का आकर्षण बढ़ा है। दूसरा, जो इन लोगों का जो कुशासन था भारतीय जनता पार्टी और जो वादा खिलाफी था मोदी सरकार का पिछले साढ़े नौ साल में देश में जनता से किए गए वायदों पर खरा नहीं उतरी सर, मोदी सरकार, उसके खिलाफ गुस्सा था।
एक चीज और ये भी एक मतलब आशंका जताई जा रही थी कि अगर टफ फाइट हुआ, नेक टू नेक हुआ, तो फिर वही हॉर्स ट्रेडिंग की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। आप लोग सजग भी थे इसको लेकर के और कई जगहों पर ऑब्जर्वर भी नियुक्त किए गए हैं।
अब जनता इस बात को बखूबी समझ चुकी है और हम लोग भी इस बात के लिए हमेशा सतर्क रहते हैं, लेकिन हमको नहीं लगता है कि कहीं इस तरह की स्थिति भी जनता छोड़ेगी कि नेक टू नेक और ये हो, सीधा बहुमत से सरकार बनेगी हर जगह कांग्रेस की।
इस, इस चुनाव परिणाम का जो नतीजे आएंगे, क्या लगता है आगे भी असर पड़ेगा? 2024 का भी चुनाव नजदीक है।
2024 में बीजेपी की हालत और खराब होने वाली है। राज्यों में तो थोड़ी बहुत इज्जत बची, बच, बची भी रह सकती है, जब देश का चुनाव होगा तो भारतीय जनता पार्टी का सफाया हो जाएगा।
अखिलेश प्रसाद सिंह थे और इन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अभी रुझान आने और भी रुझान आएंगे, अभी रुझान चल रहे हैं, नतीजे आने बाकी हैं और स्वाभाविक तौर पर कांग्रेस की निगाहें टिकी हैं, क्योंकि कांग्रेस को लगता है कि ये जो चुनाव परिणाम है ये कहीं ना कहीं 2024 के चुनाव परिणाम को प्रभावित करेगा और इसका असर भी दिखेगा और जनता इस बार फुल मैंडेट देने जा रही है कांग्रेस के फेवर में। कैमरा पर्सन आनंद के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, Patna.
तो।